जय माता दी दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे साल 2024 में vat savitri व्रत कब है। साल 2024 के vat savitri व्रत की दिनांक व तिथि बताएंगे, पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे, पूजा की विधि बताएंगे, साथ ही साथ हम बताएंगे कि vat savitri व्रत का क्या महत्व है। vat savitri व्रत से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल बटन को प्रेस कर लेंगे। इससे यह हुआ कि आने वाले इसी तरह के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। दोस्तों, वट सावित्री का व्रत सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए करती है और जिन महिलाओं को संतान सुख नहीं है वह भी इस व्रत को पूरी श्रद्धा से करके संतान सुख का आशीर्वाद प्राप्त करती है। यह व्रत ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को मनाया जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं वट वृक्ष यानी बरगद के पेड़ की पूजा करती है और वैवाहिक एवं सुखद जीवन की कामना करती है। मान्यता है कि इसी दिन सावित्री ने अपने पति सत्यवान के प्राण यमराज से वापस लिए थे, तभी से इस दिन को vat savitri व्रत पति की दीर्घायु के लिए मनाया जाने लगा। इस व्रत में बरगद के पेड़ का बहुत अधिक महत्व होता है। बरगद के पेड़ में ब्रह्मा, विष्णु एवं महेश का वास होता है। चलिए जानते हैं साल 2024 में वट सावित्री का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि साल 2024 में वट सावित्री का व्रत 6 जून 2024 दिन गुरुवार को रखा जाएगा। अमावस्या तिथि की शुरुआत हो जाएगी 5 जून को सात बजकर पचपन मिनट पे। वहीं अमावस्या तिथि समाप्त होगी 6 जून को छः बजकर पाँच मिनट पे। बात करें vat savitri व्रत की पूजा की विधि की, तो प्रातःकाल उठकर व्रत वाले दिन सुहागिन महिलाएं स्नान आदि से निवृत्त होकर निर्जला रहकर vat savitri व्रत का संकल्प लेना चाहिए। 16 श्रृंगार अवश्य करना चाहिए। आज के दिन पूजा की थाल में कुमकुम, रोली, मोली, फूल, पान का पत्ता, फल में खरबूजा, गुड़, भींगे चने बहुत ज़रूरी होते हैं, आटे की मिठाई, पंखा बहुत ज़रूरी होता है, कच्चा सूत, धूप, घी का दीपक और एक लोटे में जल, सारी सामग्री लेकर बरगद के पेड़ के नीचे जाना चाहिए। बरगद के पेड़ की जड़ में सर्वप्रथम जल चढ़ाएं, कुमकुम रोली से विधिवत पूजा करें, फल फूल धूप दीप दिखाएं एवं पति की लंबी आयु की कामना करें। पंखे से वट वृक्ष की हवा करें। इसके बाद कच्चा सूत लपेटकर वट वृक्ष की परिक्रमा करें क्षमता के अनुसार, कम से कम 7 परिक्रमा अवश्य करें। व्रत की कथा पढ़ें एवं सुने। 5 सुहागिन महिलाओं को सुहाग की सामग्री दान दें। घर आकर पति को पंखा करें एवं उनका आशीर्वाद लें। तत्पश्चात भींगे चने एवं बरगद वृक्ष का फल खाकर व्रत का पारण करें। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.